नमस्कार मी मधुराजी चोविस्तास मध्यापल स्वागत हितगूज यामच्वा खास करिक्रमात अपन रोज विध विश्यान वर चर्चा करूं तद्न्यान समार्गदशन गेतों सो आज अपन हितगूज मधै चर्चा करना रोज किड्नी से विकार और अधुनिक उप्चार पधती या विश्यावर आणि या विश्यार चर्चा करना सथी आमचा स्टुडियो मधे याले डॉक्टर सचीन सोनी विश्या कड़े वर्णा पुरवी मी डॉक्टर सोनी यान सामचा स्टुडियो मधे स्वागत करते नमस्का डॉक्टर नमस्कार डॉक्टर सोनी आपन हैंजी थोड़ क्यात ओड़क करूंगी हुए डॉक्टर सोनी आणनी नागपूर मधून वैदिके शिक्षण पूरण केल आणी तयान अंतर हैदराबाद इथों नेफ्रोलोजी चा उच्छ शिक्षण टानी गितल आणी तसस इटली मधून तयानी क्रिटिकल केर आणी इंटर्मेंशनल नेफ्रोलोजी मधे विशेश अ प्रावीडने प्राप्त केल डॉक्टर सोनी केले साथ वरशान वसुन आउरंगाबाद इथे कारेलेता हैद किड्नी आजार व उप्चार है विशेट अनी पन्नास बिक्षा जास सलेक आंतराष्टियर नियत कालीकान मधे प्रकाशित केलेत तैन्ना तैंचा कार्या बदल अनेक पुरसकारानी सनमानीत ही करना ताले डॉक्टर सोनी इहनी दोशियून अधिक यशस्वी किड्नी प्रत्यारोपन शस्त्रकरिया आणी हजारान बिक्षा अधिक फिस्टूला शस्त्रकरिया करून 15,000 बिक्षा अधिक डालेसिस करून टैंचा जिवना मधे सकारत मगस अधिक बदल घड़वू नाद लेले तेसा द्या एने बिएच मानांकन प्राप्त युनाटेट सिग्मा होस्पिटल मधे कारे ताहेत चला तर आज पन किड्नी विशी एकोणस किड्नी चा कारे विशी अधिक माहिती जानूंगी या रोक्टर सोनी हैंचा गड़ून तेमा किड्नी बदल तुम्छा करने जानूंग जानारों सगय दो गडर सांगा किड्नी ची नेमकी रचना कशी असे आणि तीचा शरीरा मधे काय महत्वाचा कारे असे ताह बदल निसरगाने प्रत्यक मनुशाला दोन किड्ली दिले आहेत तैचे स्थान पोटा चा आद पाठी चा मनक्या चा बाजुला आसते आपन जर विठला चा मुर्ती सारके पाठी वर दोन हाथ ठीवन उबेर आयलो तेर आपले दोन अंठे जीते रहातील तैचा खाली दोन किड् अंदा जे वजन दिल शेक्राम असते हे किड्नी फिल्टर करता या फिल्टर केले ले आ रखता पई की शरीराला जे आवशक रासायन आहे आवशक पानी आहे ते किड्नी शोशुन घेता आनी अनावशक घटक आनी रसायन हे यो लगवीद वारे किड्नी उतसर जित करता श आडांची वस्थुला स्नायूंची मजबुती ठेवन हे सुद्धा किड्णीचा काम आहे। किड्णी वद्वारे एक इरिथ्रोपाइटी नावाईचा रसायन सुद्धा बन्त आणी जाचा महत्व रक्तकन मंजे जाला आपन हिमोगलोवीन बन्तो हे बनोन्या साथी आहे। शिवाय आपले शरीर आतना ब्लड प्रेशर योग्या नियंतर ना ठेवनेचे काम सुद्धा किड्णी करतार। प्रेशर आपन सामान्य कार्या लक्षात ग्यतले तर किड्णी आजाराची लक्षन ही समझने आपले ला सोपे जाहिल। अना वस्चक रसाइने जमा होताथ आनी त्याचा हलू हलू शरीराचा इतर अवयावर दुषपरिनाम होतो। जसे अननलिकाव पाचन शक्तिवर जर दुषपरिनाम जाला। तर रुगनाला वारम वार उल्टी होने, मलमल होने, जेवन कमी जाने आसा जाना होता। फुपुसात पानी जर भरलेतर रुगनाना दम लागू शक्तो। शरीरावर खाज एते, मेंदुवर दुषपरिनाम होन पेशन्ट्चा लक्ष वीचली थोऊ शक्तो। कामात लक्ष लागत नाहीं, कदी-कदी बेशुद्धा वस्ता हो शक्ते, जटके यो शक्ता, पेशन्ट्चा ब्लड प्रेशर वाडू शक्त, डाइबिटिस चा रुगनाम मदे वारम वार साखर कमी होता सेल, तर हे सुद्धा किड्नी आजाराचा आमंतरन किवा चा सर्व लक्षने, एका पेशन्ट मदे आस्तिलह्च ये काई निष्चित नाहीं है, गयाचा पई कि कौन्तही एक नक्शन अशुद्धा किड्नी आजाराच उचक तो, अगशने, बाडैस शरया वाडू शूद्धा हो शुरुद्धा और किवा शुद्धा किड्नी आज प्रतेक लाहान लक्षन आपन महत्वास धरून त्याची योग्या तपास नी केली पाईजे। बरबरे ही लक्षन खरता दिसाल लागले वर्ती ताबर तोप खरता तपास नेया करूंगे न आवश्चे कसा। अर्था तस एकुन नेमक्या कोंट्याट तपास नेया थे देखिल माला डॉक्टर दूंच्वाकरन जानूंगेचे मत्रा त्याच्या पुर्वी का घ्या किड्नी आजाराची नेमकी काय कारणा आहे त्या विश्ची माला जानूंगे लावडेद। आपली बदलती जीवन शेली फास्ट फूड कल्चर मुले आपले समाजात मदू में स्थूलता व उच्चे रख्त दापाचे प्रमान वाड़ता है आनि परही नामता किड्नी आजाराची सुधा प्रमान वाड़ता है ब्लड प्रेशर व डाइबिटीस है किड्नी आजाराची सर्वात दोन महत्वाचे कारणा है आमी जे रुगन बगतो त्याचा पए कि 40-15 टक के रुगन है मदू मुहाया सम्मंदित किड्नी आजाराची अस्ताद याचे वे तिरिक ता गलोमेरोल नेफराइटीस मंजे जा आजाराची किड्नी मदून प्रोटीन लिकेज होते हाँ सुधा आपले समाजात बगले जानारा आजारा है एक साध्या शब्दात जर सांगाईचा असला तर किड्नी चा काम एका सालनी सार कहसता एका गालनी सार कहसता मंजे समझा आपन चाहा गालनेची गालनी घतली तर तैचा मदे जर आपन चाहा गालला तर चाहा खाली जातो आनी पत्ती वर रहाते तरस चाम किड्नी चा है डाइवेटेस समिन्दीत आजार, किमां ग्लॉमेरोल नेफ्राइटिस, याचात या गालन यंतराचे होल मोठे होतात। गालन यंतराचे होल जर मोठे जाले, तर लगवी सोबत पत्ती सुद्धा जाओ शकते। याचा अपले ऐचाद आपले ऐचाद अपले ऐचाद अनालजी जर पकडली हुमन आपले है शेरीराद तर असरे समझा की लगवी ओवड शेरराद ले आत्ताव शक घटक माझे अक्याँ प्रतिने प्रोटीन हेच सुद्धा जाओ शकताद आनि यह सिक्पेंस में किड्नी आजार वाडू शकतो। यह चे वेति रिखता किड्नी चा जन्तू संसर्ग, अना वश्चक गोलाईंचे शेमन, विशेश करून वेदना शामक गोलाई, किड्नी स्टोन्स जालापन मुथखडा मनतो, हे सुद्धा किड्नी आजाराची इतर का यह चे वेति रिखता कही आजार अनुवाशिक वा जन्मजाद सुद्धा असुशकता। तीन साध्या सर्वत्र उपलब्द कमी खर्चा चा तपास्निया, जामदे लगवी ची तपास्नि, आपन त्याला यूरीन रूटीन मनतो, रखता तिल क्रियाटिन लेवल, सिरम क्रियाटिन लेवल, वा सोनोग्राफी, यह आपलिया किड्नी चा अवस्ते बद्दल आपलिय तर आपन त्वरित किड्नी तत्नियां सा सल्ला गहला पाईजे, किड्नी तत्निया, मग यहा प्राइमरी मजे चा बेसिक तपास्निया, यहा तपास्निया वा रुग्नांचे लक्षन, यह आधारे काई पुर्चा second step चा तपास्निया करतात, जामदे इलेक्ट्रोलाइट्स ब्लड यूरिया, चोईसता सातील लगवितिल प्रोटीन चे प्रमान, यूरिक ऐसीड लेवल, किड्नी बायपसी, यहा तपास्निया वर कही अत्यादुनिक तपास्निया, जासे एने, आंका लेवल, सिरम कॉंपलिमेंट लेवल, DTP scan, जाचा किड्नी चा डाइरेक्ट फंक ठरू शक्तात, मी इते सांगू एच्छी तो, कि आवरंगाबाद मदे, आमचा होस्पिटल मदे, यहा सर्व प्रकार चे अत्यादुनिक तपास्निया उपलब्दा है, आनि तया माफक दरा मदे आपन रुगन सेवेत उपलब्दा के लेले आ है आत्ता परंदापन खरतर किड्नी बदल ची एकुणास कारे पद्धती कारण काया है किड्नी आजराची, आनि एक लक्षन काया है तेच देखिल जानूंग एतला, तपास्निया बदल पन जानूंग एतला, मतर सगयात महत्वाची स्टेप एते ती मनझे उप्चार पद्ध ते नेम की काय उप्चार गहाचे और अउशद उप्चाराने किड्नी चा आजर बरा हुँ शकतो का आसर सर्वसामनना पडलेला एक प्रशनासोत त्या विश्री काये मार्गदरशन कराल डौक्टर निश्ची तच, किड़नी विकार आउशवदूपचाराने बर्वे हुँ शक्तात, पन हे रुग्नक केमा डॉक्टर कड़े पोच तो यह चावर अवलंबुना है इत कोंत्याई आजारा मदे, किड़नी चा आजार असो, किमा हुरुदया चा आजार असो जमा तो आजार लक्षनान द्वारे अपलेला महित पड़तो, तो वाडलेला आसतो जर आपलेला आजार प्राथमीक स्तारावर महित कराईजा आसेल, तर आपन स्वत्ताहुन तपास न्या करने हे फार गर्जेच आस्त आनी अशा आवस्ते मदे जर प्राथमिक आवस्ते मदे जर आपन डॉक्टरां कड़े गेलो तर केवल आउश्दवप चारा नेज किड्नी चे जवल पास सर्वचा सर्व रुगन बरे हुशकताद दुरदयवाने जो परेंत पेशन्ट आपले खड़े पोहस्तो बरेश दा त्यान सा आजार वाल्डेला आस्तो आनी त्यावली आउश्दवप चारा शिवाए त्यानना इतर परियाए आपलेला द्यावे लागताद अथा तुमी सांगीतलत की खरतर विगवेगे उपचार उपलबदा है नकीज आनी किड़नी चा आजार आमधे विगवेगे आत्ता धुनिक उपचार पद्धेती तैसबरो तपास ना देखिल आलेले आहे तैसबरो आउश्द उपचारा ने जर किड़नी चा आजार जाला नहीं तर काई-काई परियाई उपलबदा है फक्त शस्त्रक्रियाकिवां किड़नी प्रत्यार उपण हे एकमे वो परियाई आहेत का आउश्द उपचारा ने जर किड़नी आजार बड़ा नाई जाला याला आपन क्रूनिक किड़नी डिसीज बनतो मज़े हा कायम सुरुपी किड़नी आजार आणि कायम सुरुपी किड़नी आजार हड़ु-अड़ु वाड़ुन जहां दोनी किड़नी ची कारेक्षमता दाहा टक्क्या चा कमी होते तेमा पेशेंट ला डाइलिसीस ची गरज पड़ते डाइलिसिस दोन प्रकार चे असतार हीमो डाइलिसिस औनी पेरिटोनियल डाइलिसिस तुम्ही उल्डी केला प्रमाने किन्डी परत्यारोपन थेचतला तीसरा परी आया है जनमान साथ डाइलिसिस बदल सुद्दा बर्याद सुकी चा धारना है एक प्रश्ण आमाला रुगन नहीं में आसा विचारताथ कि एक दा डाइलिसिस के लतर पेशन ला डाइलिसिची सवय लागेलका कि माँ डाइलिसिस चावली पुर्ण रखता बाहर काण्याताल आनी नवीन रखता भरन्याते त आशी धारना बर्यास लोका मदे आए कि एक डाइलिसिस आपलेला वारमवार लागनार की नाई ये किड्नी आजाराच चा कारणावर आनी तैचा स्टेज वर डिपेंड करता बरेश दा आसा होता कि किड्नी चा आजार तात्पूत या स्वरुपा चे असता जाला आपन अक्यूट रिनल फेलिवर मनतो आशा आजाराच डाइलिसिस केवर एक दीड ते दो नाठोडे आपन करतो आनी त्या काराच किड्नी ची योग्य ट्रिट्मेंट करून किड्नी आजार पूरुपा ने बरा होतो आनी डाइलिसिस पेशन्ट सा बंद होन जाता किड्नी पूरुवर नॉर्मल होते तशेश आपन ऐजी डाइलिसिस प्रक्रिया है किशेश ऀकलोस सरकिट प्रक्रिया है आपन खाई रखत पूरुपणर पने बाहर काड़ून नविन रखत भरत नाई तर्फैर बाहर आलेले रखत एका सुई दो आरे क्लोस सरकिट मला ये एता आनि एका आर्टिफिसेल फिल या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई तरास होतो कि वा ते दुखत का असकाई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। या प्रक्रिय मेंद पेशेंट ला फार काई नहीं है। तर एक नवीन कीड्णी शरीराथ बसो नहीं थे। कीड्णी प्रत्यारोपन है काई आटा खर्चिक प्रक्रियान आई राएलीलिया है। या मज़े आम चाड़े आम एक अत्यंत माफकदराथ हे प्रत्यारोपन करतों। करतो आनि किन्नी दाता हाकाई अधू होत नाई तो अपलो पुरोवत काम करूशक्तो तो त्याचा जिवनात कि वा त्याचा कार्या शहिलीत काई भरक पड़त नाई तर आपन ये गर समझ दूर करून प्रत्यारोपनाला प्रोचान दिल पाई जे जाचानी रुग्णाज जी प्रत्यारोपनाचा विशे येतो तेहां अनेक रुग्णान थोड़से टैंशन हेतो अनि थोड़से है सगया उष्टी प्रत्यारोपना विशे अनेक दासो तक गी गैर समझ जाश सपसर लेले समाजाद बगारा मेतात या विशे माला जाणूगे जे कि जहां पण सहस्चक्य जाला है आणि डॉक्टराणी आत्ताच या संद्रबाद अपलेला अधिक मायती दीले आपने पुन्हा एक दा डॉक्टराण कड़े जाना अरो डॉक्टर प्रत्या रुपना नंतर सर्वसामान्य आयुश्य तो रुग्ण जगुशक्तो का त्या विशी का सा अचुनि यहाओ आपनला रुग्णाच जा जिहुनात एक विगळी सकलाऺनी बखत लेले आए प्रत्यारोपना नंतर तयान से जीवन पूरंपने नॉर्मल जालेला है बरेच रुग्णत तरू नहेत ज हैनि जैंसाधी लगन जालेलनो तर प्रत्यारोपना नंतर लगना प्रत्यारोपनाथान संथती प्रापत जाली लिया है ते आपले गाम करूशकता है, स्वता साथी कमूशकता है यह आणी ही आपन उते कमाई करता है तेहां में स्वताचा उप्चाराचा खर भागोताच शिवाये आपले परिवाराचा बोझा सुद्दा ते समर्थ पने पेलू शकता है तो ही जी ताकत प्रत्यारोपन आता है ती डाइलीसिस मदे नस्ते तैचा मुल आपन खास करूं तरूं लोकान आपन ये प्रत्यारोपनाचा स्ट्रॉंगली सल्ला देतो मैंला अजुन हे सांग इच्छी तो कि ये प्रत्यारोपन लहान बाला पसुन अमीज आमचानू बाउत साथ वर्षाचा मुली पसुन एक 50 वर्षाचा मानसा सुद्दा प्रत्यारोपन के लेला है कांनि लोकान ये सुद्दा वाड़ता की सर्वत्तम परी आया है पक्ता तेचा साथी आथ तेचा परिवाराथ डोनर असला पाईजे परिवाराथ जर डोनर न असला तेचा तो यह आपन काही वेगले मार गाया मज़े जसा कैडवर ट्रांस्प्लांट आये माक्चा वर्षाद अवरंगाबाद में यही सर्वलीन जोर पकडला आनी आमचा हॉस्पिटल पे चा सहा रुगनांचा कैड़ावल ट्रांस्प्लांट जाला आनी ते सर्व यशस्वी पने जगता है यह श्वाए एक स्वाइब ट्रांस्प्लांट नावाचा परियाया है जांचा घराद डोनर तरा है पन्तो तेंचा रुगनाला चालत नसेल तर एक्सचेंज करता है दुसर्या परिवाराद जर डोनर असेल आनी आशीच परिस्थिती असेल यह श्वाए परिवाराद जर डोनर तरा है आनी तैंचा तेक वेगलाज इमोशनल बॉन डेवलब जालेला है मझे हाँ अपले धार्मिक भावनेचा पुड़े गेलेला है नकिस खरत प्रत्या रुपन है उत्तम परियाए ठरुशक्तों किड्नी जान्ची फेल जालिया सेल तैंचा सथी नकिस आपने एक छोटा साथ डॉक्टर ब्रेक ग्यों आणी ब्रेक नंदा अत्याधूनिक उप्चार पध्धती अजुन काया है त्या विशी मला तुमचा करने जानूंगेचे पने का ब्रेक नंदा तेमा कुठे ही जाऊनका पहात्रामचा खास करिकरम ठीटे ब्रेक नंदा हिता गुज मेदे अपने पुन्धा सावगत आया आणी आवज अपन किड्नी चे विकार आणी आधूनिक उप्चार पध्धती निया विशी जानूंगेचे लोक्तर सोनी आपला सोबदे अपने पुन्धा एक दा चर्चे कड़े वनावत डॉक्टर अर्थ एक वैस्कुलर अक्सेस सेंटर चालू के लेला है डिफिकल्ट एवी फिश्चला एक नावाज से एक शस्त्र क्रियास थे आमी ती बरीस नावेन नियो पुर्ण पधती ने करतो यह चा साथी आमाला बरेस पुरसकार सुद्धा प्राप्त जालेले है तर हे साइंस फार प् यह दर वर्षी मार्च महिने चा दूसरे अगुर्वारी जाकतिक मुत्रपिंडद दिवस असतो आनि यह वर्षी यहाचा जो थीमा है तो फिटनेस समंदीता है तर हाँ विशे घ्यून आमी एक किड्नी थौन मंजे किड्नी रुगनां चे मैराथौन ऑर्गनाईज करता है तर यह कार्यकरमाचा माद्दे मातून मी सर्वान आसे आवान करतो कि यह मैराथौन मदे किड्नी ट्रांस्प्लांट जाले ले रुगना यानि किड्नी डोनेट के लिली आई है रुगना यह सहभागी होना रहे तो आपन त्यांचा आयूश्य भगा आपन स्वताई पाई जे आपन आपला जीवन सुधरवा आयला पाई जे थोड़के यहा किड्ने थौन चा निमित ताने तुम्ही एकुणास जनजागरती घड़वनाएचा प्रेतना करना रहात आने एकुणास तुम्ही किड्नी बदल्ची किड्नी विकारां संदरबात ली पूरुन तह महाईती अपला प्रेक्षकान परेंता पोचोली त्या बदल्ची किड्नी वाद खरता यहाँ बूलेटे यहाँ खास कारकेन वाद आज आपने थे सांदो दुम्ही पहात राजी चोविस्तास जी चोविस्तास रहा एक पाउल पुढे